mutton recipe आज बनाने जा रहे हैं हम लोग एक स्पेशल मसाले के साथ, वो भी बहुत आसानी से। तो welcome है आपका Samad's Kitchen में। सबसे पहले मसाला तैयार करने के लिए मैंने एक पैन में एक टेबलस्पून तेल लेकर के गरम किया और उसमें डाले हैं प्याज, लहसुन, अदरक। तो प्याज ये छोटी वाली है, साथ में है दो टमाटर, सात आठ मिर्च हैं, आधा चम्मच काली मिर्च, आधा चम्मच ज़ीरा और एक छोटा चम्मच है मोटी वाली सौंफ, डेढ़ चम्मच धनिया के दाने यानी धनिया बीज, करी लीव्स, हरी इलायची और इन सभी मसालों को मीडियम फ्लेम पर हम पकाएंगे और चलाते रहेंगे इसको। तो ये बहुत ही स्पेशल और बहुत ही बढ़िया मसाला है। तो थोड़ी देर मसाला भूनने के बाद इसमें मैंने डाला है ये कोकोनट का बुरादा, जो कि एक टेबल स्पून है। आप ताज़ा कोकोनट भी ले सकते हैं या फिर सूखा वाला भी नारियल ले सकते हैं। तो उसको भी डाल देंगे और इसके साथ भी थोड़ी देर इसको भूनेंगे जब तक कि बढ़िया सोंधी सोंधी खुशबू आने लगे। तो मसाला तैयार हो गया है। यहाँ पे इसको ठंडा होने के लिए रखेंगे। एक कुकर में मैंने तीन टेबल स्पून करीब तेल लिया है। तेल के गर्म होते ही उसमें प्याज डाल करके तलेंगे। तो ये छोटी वाली प्याज है, साथ में करी लीव्स हैं। तो टोटल प्याज मसाला और तलने में जो यूज़ हुई वो होगी ढाई सौ ग्राम। प्याज जैसे ही ब्राउन हो गई इसमें हम डाल देंगे आ, मटन। तो एक के जी मटन है, बोन्स के साथ है, धो करके लिया है मैंने। और अब हाई फ्लेम पर इसको तीन चार मिनट तक ऐसे ही तेल में तलेंगे। मटन का कलर चेंज होते ही उसमें डाल देंगे नमक। तो डेढ़ चम्मच करीब नमक होगा ये, और साथ में डालेंगे आधा चम्मच हल्दी। और अब इसके साथ भी इसको मिला देंगे और करीब दस मिनट तक ऐसे ही इसको पकाएंगे खोल करके और बीच-बीच में चलाते रहेंगे। तो जब तक मटन इस तरह से खुल करके पकेगा, चलिए मसाला तैयार कर लेते हैं। तो मसाला अब यहाँ पर ठंडा हो गया है। अब इसको एक ग्राइंडर जार में डाल करके हम इसका फाइन सा पेस्ट बना लेंगे। थोड़ा पानी डालेंगे और इसका एक बारीक सा पेस्ट तैयार करना है। तो रेसिपी आप कहाँ से देख रहे हैं ज़रूर मुझे बताइएगा, कौन सा शहर। और अब मटन को तलते हुए भी दस मिनट हो गए हैं और यहाँ पर मसाले को डाल देंगे। और अब इस मसाले के साथ भी हम करीब पाँच मिनट तक ऐसे ही भूनेंगे। तो अब मसाला भी हमारा भुना हुआ है, ज़्यादा भूनने की ज़रूरत नहीं है। तो थोड़ी देर बस इसके साथ भून लेंगे हाई फ्लेम पर। और बढ़िया सी मटन की ग्रेवी तैयार होगी, बिल्कुल dhaba style में। अब मैंने डाला है गरम मसाला एक चम्मच और इसके साथ भी इसको मिला देंगे और थोड़ी देर पकाएंगे ऐसे चलाते हुए भूनते हुए। तो बहुत ही झटपट और आसानी से आप इस ग्रेवी को तैयार कर लेंगे और बहुत ही मज़ेदार टेस्ट है इसका। और अब डाल देंगे इसमें पानी। तो मैंने करीब डेढ़ कप पानी डाला है और मिला कर के देखेंगे, फिर जैसे ही आपको कंसिस्टेंसी चाहिए हो ग्रेवी की उस हिसाब से यहाँ पर पानी को एडजस्ट कर सकते हैं। तो टोटल मैंने डेढ़ कप पानी डाला और इसके बाद साइड में जो मसाला लगा उस सबको छुड़ा करके अब इसमें हम ढक्कन लगाएंगे कुकर का। और पहले तो तेज़ आंच पर एक विसल ले लेंगे और उसके बाद आंच धीमी करके इसको करीब 20 से 25 मिनट तक पकाएंगे जब तक ये गल नहीं जाता। तो बस 20 मिनट हो गए होंगे उसको पकते हुए और अब कुकर को अपने आप मैंने ठंडा होने दिया और ये हमारी dhaba style mutton gravy या mutton curry बिल्कुल बनकर तैयार हो गई है, जो कि बहुत ही tasty बनी है। आप इसको रोटी, नान, शीरमाल किसी के साथ भी ट्राई करिए, चावल मेहमानों को सर्व कर सकते हैं, सभी को बहुत पसंद आएगी। लोग आपसे रेसिपी ज़रूर पूछेंगे। बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट है, नॉर्मल वाली जो mutton curry होती है उससे अलग हटके इसका टेस्ट है, बहुत ही सोंधापन है। तो ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि आपको रेसिपी कैसी लगी। Samad's Kitchen में हमारी कोशिश होती है कि हम कुकिंग को बहुत hi asan बना सकें और टेस्ट तो हो ही साथ में। तो उम्मीद करती हूँ आपको पसंद आते हैं। Thank you.